जितनी strength जितनी intense energy एक 10 mg की dynaball अगर आप as a pre-workout उसको use करते हो उतनी ही energy आपको Mr. Hyde देता है कौन सा fitness YouTuber आपको 420 लगता है और decaffeine mellet क्या होता है कि यह slowly अपकी body में धीर धीरे अपना असर दिखाना शुरू करता है दोस्तों कैसे वाप लोग तो आज एक और review लेके आया हूँ जैसे कि मैं आपको कहा थे कुछ products का मैं review करूँगा तो आज एक pre-workout का review लेके आया हूँ प्री-workout उन supplements को बोलते हैं जिनको आप workout करने से पहले use करते हैं और उनसे मिलती है आपको intense energy उन एक-दो घंटों के लिए तो आज जिस pre-workout supplement को लेके आया हूँ उसका नाम ह है mister high doug 11्енного है अपने इसका नाम सुना हो हो सकता है आपने इसका नाम ना सुना हो लेकिन मैं एक बात आपको बताता है कि Mr. ile जो है वो pre-workout का daddy आपी वरक आइड़ की दुनिया का पापा है और मैं इसको directly compare करता हूँ और सच मानिये मैं सच कह रहा हूँ मैं सच को directly compare करता यूज करते हो उतनी ही एनरजी आपको Mr.Hide देता है दे सकता है और ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि मैंने इसको यूज किया है और मेरे काफी सारे दोस्तों ने काफी सारे फ्रेंट्स ने इसको यूज किया है और इसका जो प्रोफाइल है अगर आप इसके इंग्रीड करना चाहता हूँ क्योंकि मैंने इसको शायद डाइनवाल से कंपेर कर दिया है तो आप यह सोचेंगे कि ये एक नाचुरल प्रीवर्काउट सप्लिमेंट नहीं है बट ये नाचुरल फूड एंड ड्रक ऑर्थरिटी जो है आपकी अमैरीका की जो अमारिकम स्टैνεड़ है फूड एंड सप्लिमेंटेशन के उनके दवारा प्रमानित एक प्रीवर्काउट सप्लिमेंट में आता है तो आपको बताता हूं इसके बारे में कुछ और information और सबसे पहले सबसे आसान चीज जो आपको deciding factor बनता है किसी भी supplement को use करने का वो बता देता हूँ इसकी cost 30 serving की आपको पड़ती है लगबग 2200 से लेकर 2400 दोनों Amazon और Flipkart में आपको easily available होगा और अगर आप market में जाएंगे तो market में भी आपको easily available होगा पर 30 serving जो इसकी होती है वो usually आपकी 40 से 50 days easily चलती है क्योंकि ये बहुत ही strong pre-workout है तो आप इसको half याद हाफ से थोड़ा ज्यादा अगर आप use करते हैं तो अभी ये काफी अच्छा काम करता है आपके लिए अब अगर इसकी profile की बात करें कि क्यों इतना strong है क्या है इसके अंदर तो इसके अंदर है दोस्तो 420 mg caffeine 400 BC का नंबर है ये 420 से आप मुझे बता सकते हो कि कौन सा fitness youtuber आपको 420 लगता है लेकिन 420 mg caffeine एक बहुत बहुत solid नंबर है यानि कि आप इसको अगर लेते हो इसको use करते हो तो आप शायद 1.5-2 घंटे easily बहुत high strength के साथ workout करोगे और यहाँ पर मैं आपको एक review दिखा रहा हूँ मैं एक video देख रहा था और उस video के अंदर मुझे एक review मिला जहाँ इसको use करने वाले एक भाई साब ने इसको पहली ही बार मैं पहले half scoop लिया उनको 5-10 मिनट तक कोई इसर नहीं हुआ दुबारा half scoop लिया और फिर वो लगबग 4 घंटे तक workout करते रहे और उसके बाद काफी परशान भी रहे उस तराब को नीद नहीं आई उन्हें तो ध्यान रखिएगा कि इतना solid pre-workout है कि अगर आप पहली बार इसको पूरा scoop यूज़ कर लेंगे इवन इफ आपने पहले C4 Extreme या 1MR जैसे normal pre-workout यूज़ किये हैं तो भी इसको पहली बार अगर आप यूज़ कर रहे हैं तो ध्यान रखिए इसको half scoop से ही start करिएगा आप कुछ और important questions जो आपके पहले 20 minutes पहले इसको आप पानी के साथ mix करके amazing mixability है इसकी taste भी काफी अच्छा है लगबग 6-7 flavor में available है तो उसका 15-20 minute पहले यूज़ करिए और आप intense amazing workout करेंगे एक बात और ध्यान रखिए जिसे हम crashing कहते हैं हो सकता है आपको 2 घंटे के workout के बाद थोड़ा थकान लगे नीद आए और आपको crashing यानि कि आपको लगे कि बस अब मैं सो जाओं ऐसी भी feeling आपके अंधर आ सकती है पर देखा जाए तो ये इतनी बुरी feeling नहीं है क्योंकि अगर आपने intense workout किया है पर हाँ अगर आप office जा रहे हैं और आप college जा रहे हैं तो शायद आपको शुरू में कुछ 5-7 दिन नीद आएगी दिन में आपको आपको हो सकता है कि थकान महसूस सुबह very intense workout किया है तो ऐसा आपको हो सकता है पर एक बात मैं आपको बताता हूँ अपने personal experience से कि अगर आपको ऐसा होता है तो वो चीज आपकी यह जो feeling है आपकी crashing की यह अगर आप 15-20 दिन इस आदत के साथ आप जुड़े रहते हैं morning workout की तो उससे आपको crashing कुछ time बाद होनी बंद हो जाएगी और एक और point में आपको बताता हूँ कि अगर आपको इसको यूज करना है तो आप इससे half scoop यूज करिए half scoop से थोड़ा कम यूज करिए तो इसके साथ आप कोई pump enhancing pre-workout जिसके super pump 250 भी यूज कर सकते हैं तो उससे क्या होगा कि आपको energy बहुत extreme आएगी और आपकी viscularity आपकी जो नसे रिखती है जो pump होता है कि half आपने ये यूज किया और half आपने कोई अच्छा pump enhancing pre-workout यूज किया इसका pump enhancing capability इतनी अच्छी नहीं है लेकिन हाँ इसका जो strength है वो बहुत ही outstanding है बहुत ही आपको पागलपन वाली feeling ये दे सकता है अब बात कर लेते हैं कि मैं क्यों इसके इतनी तारीफ कर रहा हूँ क्यों मैं इसको इतना compare कर रहा हूँ even anabolist के साथ तो उसका reason है ये इसके ingredient तो इसके ingredient के बारे मैं समझाता हूँ मैं अभी आपको तो अगर पहली इसके अंदर चीज जो मैं आपको बताई है कैफीन की concentration जिसमें बहुत हाई होती है यापनी concentrated caffeine जो होता है वो है इसके अंदर 300 mg उसके बाद इसके अंदर है decaffeine melate और decaffeine melate क्या होता है कि ये slowly अपकी body में धीर धीरे अपना असर दिखाना शुरू करता है तो आप long term यानि कि जो आपका workout जो है उसको जाब कर रहे होंगे तो धीरे धीरे ये अपना असर आपको दिखाता रहेगा और तीसरी चीज़ जो है caffeine citric acid blend और caffeine citric acid है एकदम fast acting यानि जैसे ही आपने इसको पिया जैसे ही आपने से यूज किया इसने अपना असर दिखा दिखा दिया तो तीन डिफरेंट टाइप की जो caffeine metrics हैं तीन डिफरेंट टाइप की जो caffeine blends हैं उनकी वज़े से आपको जो है वो extreme energy मिल रही है different phases में मिल रही है तो इसलिए आप क्या करेंगे कि 2-3 घंटे तक आप intense workout करते रहेंगे उसके बाद भी आपको इसकी caffeine का punch लगबग 4-5 घंटे मिलता रहेगा अगली चीज जो इसकी intensity metrics है जो basically आप कह सकते हैं इसका mood enhancing जो factor है जो आपके dopamine को release करेगा अच्छा feeling आपको देगा वो है इसकी 653 gram और इसके अंदर भी काफी सारी चीज़े हैं जैसे की योहांबी bark extract है फिर आपका GABA है तो ये कुछ चीज़ें ऐसी होती है जो आपके dopamine को release करती है और आपको अच्छी feeling कराती है जिम के अंदर आप अच्छा feel करते हैं और आप ज्यादा देर तक workout करना चाहते हैं और फिर जो तीसरी चीज़े है जो है जाता है और और ब्रैंट से और प्री वर्काउट से क्योंकि क्रेटीन की मातरा यानि की strength enhancing जो factors हैं चीज़े हैं उसकी मातरा इसमें कम है pump enhancing factors की मातरा भी इसके अंदर कम है और इसका reason यह है दोस्तों क्योंकि और इसके अंदर इतनी high amount में बाकी सारी चीज़ें डाल दी गई हैं इतने सारे stimulants डाल दी गए हैं कि अगर वो भी इसके अंदर डाल देते हैं तो शायद इसको संभाल पाना ही बहुत मुश्किल हो जाता और जैसा कि मैंने बताया कि even जो इसके अंदर amount में stuff दिया हुआ है इसको आप एक स्कूप लेंगे तो आप शायद बहुत ही जादा बावले से हो सकते हैं तो इसलिए इसका half scoop ही काफी है तो इसके अंदर और जादा ingredient की संभावना कम थी और इसके अंदर अगर आप कोई और pre-workout कोई और अपना supplement जो आप यूज़ करते हैं उसकी half scoop को mix कर लीज़े अगर value for money की बात करेंगे तो आपको half scoop से भी काम चल रहा है तो आप अपने जो already use करते हैं pump enhancing pre-workout तो आप साथ में इसके use कर सकते हैं तो दोस्तों अगर personally आप मुझसे पूछोगे कि क्या आपको इसे खरीदना चाहिए और मेरी क्या राया है इसके बारे में तो मैं कहूँगा कि यह जो product है यह काफी potent product है काफी अच्छा product है थोड़े advance athletes के लिए जो लोग कुछ time से workout कर रहे हो minimum at least मैं कहूँगा 6-8 महीने तो workout जो लोग करी रहे हो जिनोंने एक दो बार कुछ pre-workout strike किये हो black coffee से जो लोग आदी हो चुके हो अगर आपने कभी भी आप coffee भी नहीं पीते हैं और आपने caffeine से भी आपको problem होने लगती है तो उनके लिए product नहीं है और overall अगर मुझे इसको rank करना हो rating देनी हो तो मैं करूंगा 4 out of 5 या फिर 4.2 out of 5 क्योंकि इसके अंदर 420 mg caffeine है तो 4.2 out of 5 मैं इसको rate करूंगा इसकी टककर के products market में काफी कम है जो इतने सारे stimulant से भरे हुए हैं इस price range के अंदर इवन दो जो price range के अंदर बहुत solid और pre-workout भी आते हैं वो भी मैं कहूंगा कि उसके अंदर इतना stimulant नहीं होगा अगर आप इसको compare करेंगे गूगल करेंगे इसकी amount को आप directly compare करेंगे उनके साथ तो इसके अंदर भी इतना समान नहीं मिलेगा आपको तो इसलिए ये एक काफी solid product है और क्या आप इसे use कर सकते हैं तो मैं कहूंगा कि आप इसको use definitely कर सकते हैं क्या girls इसको use कर सकती है तो girls भी use कर सकती है definitely और amount आप इस कोई चीज नहीं है जो लड़कियों के लिए specifically खराब हो hormone को imbalance करें ऐसा कुछ नहीं है इसके अंदर और नहीं लड़कों के लिए ऐसी कोई चीज है कि जो आपके hormones के साथ गरबड़ी करें लेकिन हाँ अगर आप इसको अच्छे से use करना चाहते तो cycle करें यानिकि आप इसको करते हैं तो आप मेरे वीडियो को देखते रहिए subscribe करिए share करिए like करिए पुराने वीडियो देखिए 100 से ज़्यादा वीडियो अब चैनल में आ चुके हैं और मैं देखाएगी कई साइड लोगों ने वीडियो पुराने नहीं देखे हुए हैं और वो same questions पूछते हैं बार फट्चरा जाओंगा गुडबाई मिलते हैं दुबारा